हेलो ऑल। इस लेक्चर में हम एक जनरल एंट्री करेंगे जीएसटी वाली। नॉर्मल जनरल एंट्रीज तो हम पहले सीख चुके हैं सारी की सारी। अब विद जीएसटी हम कर रहे हैं और इसके अंदर क्या है, क्वेश्चन के अंदर Trade Discount दिया हुआ है और SGST दिया हुआ है, CGST दिया हुआ है और आधी अमाउंट आपने पे कर दी है और अमाउंट जब पे कर देते हैं तो आपको Cash Discount मिल जाता है और वो कितना है यहाँ पे पाँच परसेंट। तो यहाँ पे देखो आप इसको कैसे कैलकुलेट करोगे। लिस्ट प्राइस है टेन थाउजेंड रुपीज, इसमें Trade Discount घटा देते हैं, Trade Discount टेन परसेंट, तो एक हज़ार में दस हज़ार में एक हज़ार गया, नौ हज़ार हो गया। अब Cash Discount तो तभी घटाते हैं जब कैश का पेमेंट हुआ है, तो यहाँ पे आधा अमाउंट क्या किया है आपने, पे किया है, ठीक है, और चेक से पे किया है तो आपको बस ध्यान रखना है कि जब आप एंट्री करोगे तो टू कैश की जगह टू बैंक कर दोगे, ठीक है। तो यानी कि जब आधा पेमेंट आपने कैश से किया है तो आधा उधार है, तो इस नौ हज़ार को आप क्या कर सकते हो, इसको दो टुकड़े कर लो, इसका हाफ तो क्या है कैश, कितना हो गया फोर्टी फाइव हंड्रेड हो गया, और इसका जो आधा है वो उधार है, ये भी फोर्टी फाइव हंड्रेड हो गया, ठीक है। और अब Cash Discount मिलता है कैश ट्रांजेक्शन्स पे, तो ये जो कैश वाला पार्ट है इससे Cash Discount घट जाएगा पाँच परसेंट, तो पाँच परसेंट इसका कितना होता है टू टू फाइव। तो यहाँ पे अमाउंट कितना आ गया, आप यहाँ पे आपका अमाउंट आ गया फोर टू सेवन फाइव, ठीक है। तो अब आपको क्या है जीएसटी ऐड करना है, तो अब ये देखो आप चाहो तो इन दोनों को अमाउंट को फिर ऐड कर लो, तो ये दोनों अमाउंट कितनी हो गई हैं आपकी, हो गई है ये दोनों अमाउंट एट सेवन सेवन फाइव। तो हमने दोनों को बाइफरकेट क्यों किया, क्योंकि कुछ कैश था कुछ क्रेडिट था, और जो कैश था सिर्फ उसी पे हम Cash Discount घटाएंगे। तो यहाँ पे देखो अब आप ऐड कर दो CGST और SGST, और कितना कितना परसेंटेज दिया हुआ है, सिक्स परसेंट दिया हुआ है, तो एट सेवन सेवन फाइव का सिक्स परसेंट आप निकालो, कितना आएगा आपका, आएगा ये पाँच सौ छब्बीस रुपये पचास पैसे। तो पाँच सौ छब्बीस रुपये पचास पैसे ये हो गया और पाँच सौ छब्बीस रुपये पचास पैसे ये हो गया। तो आप एक बार और इसको कंफर्म कर लो, eight seven seven five into six percent, हाँ ठीक है। तो पाँच सौ छब्बीस रुपये ये हो गया और पाँच सौ छब्बीस रुपये ये हो गया। तो अब आप इसको ऐड कर दोगे, अब आप इसको ऐड करके कितना अमाउंट आएगा आपके पास, आपके पास इसका अमाउंट आएगा इन तीनों को जब आप ऐड करोगे तो आपकी अमाउंट आएगी nine eight two eight, nine eight two eight. तो इतना पेमेंट आप करोगे क्योंकि आपने परचेज किया है, तो ये जो पेमेंट करोगे ये आप बैंक में डाल देना, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि आपने चेक से पेमेंट किया है। तो पहली एंट्री क्या हो जाएगी, परचेज अकाउंट डेबिट। अब परचेज के सामने कौन सा लिखते हैं, ये तो Trade Discount वाला जो अमाउंट है ये तो रिकॉर्ड होता नहीं है, इसके बाद वाली जो अमाउंट होती है ये होती है परचेज अकाउंट में। ठीक है, तो नौ हज़ार का आपने सामान परचेज किया, उसके बाद जो जीएसटी होता है वो परचेज के साथ इनपुट वाले लगते हैं, इनपुट CGST और input IGST, sorry input SGST, ये ये भी डेबिट हो जाएंगे। अब ये डेबिट कितने हो जाएंगे, हमने निकाले हुए हैं पाँच सौ छब्बीस रुपये पचास पैसे, और ये भी हो जाएगा पाँच सौ छब्बीस रुपये पचास पैसे। अब देखो क्रेडिट में क्या करोगे आप, पेमेंट करोगे और चेक से पेमेंट है तो क्या आ जाएगा, टू बैंक अकाउंट आ जाएगा। टू बैंक अकाउंट कितना आएगा, नाइन एट टू एट। ठीक है, और आपको डिस्काउंट मिला है, आपको डिस्काउंट मिला है, टू डिस्काउंट रिसीव्ड कर दोगे। आपको कितना डिस्काउंट मिला है, Cash Discount की बात हो रही है यहाँ पे, क्योंकि Cash Discount रिकॉर्ड होता है, तो Cash Discount यहाँ पे कितना है, two two five, two two five. तो ये आपकी बन गई एंट्री परचेज की, जिसमें कि आधा अमाउंट पे किया था और आधे अमाउंट जो पे किया था उसी पे आपको Cash Discount मिला था। तो ये देखो इन दोनों का टोटल और इन तीनों का और इन दोनों का टोटल सेम होना चाहिए, एक बार आप क्रॉस चेक कर लो इसको। तो nine thousand plus five two six point five plus five two six point five, ये होता है टेन थाउजेंड फिफ्टी थ्री। ठीक है, और क्रेडिट में क्या है, nine eight two eight, nine eight two eight plus two two five, तो ये भी होता है टेन थाउजेंड फिफ्टी थ्री। हाँ, तो यानी कि ये एंट्री इस तरीके से आपकी होगी। और अब C G S T S G S T है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, ये with in the state transaction है, यानी कि खरीदने और बेचने वाला एक ही स्टेट में है, विद इन स्टेट ट्रांजेक्शन।
और अगर अक्रॉस द स्टेट होता, इंटर स्टेट होता, तो हम इसकी जगह क्या करते, आईजीएसटी करते। तो इन दोनों की जगह क्या आता, इनपुट आईजीएसटी। तो यहाँ पे ये जो दो हैं, दो दिए हुए हैं, इनपुट CGST और इनपुट SGST, इसकी जगह इनपुट आईजीएसटी आता अगर दो खरीदने और बेचने वाले दोनों अलग अलग स्टेट से होते। लेकिन मोस्टली क्या है, क्वेश्चंस में बता दिया जाता है कि आपको क्या लगाना है, तो इसमें ज़्यादा आपको सोचना नहीं है कि आई C G S T S G S T लगेगा या आई जी एस टी लगेगा। क्वेश्चन में स्ट्रेट अवे वो बता देते हैं कि ये अमाउंट है और ये CGST और आई आई CGST और SGST लगेगा या फिर आईजीएसटी लगेगा। जैसे कि इस क्वेश्चन में भी बताया गया है कि CGST लगेगा और SGST लगेगा। ठीक है, तो इस तरीके से जब पूरा अमाउंट आप पे नहीं करते हो तो इस तरीके से एंट्री होती है, जब Trade Discount भी होता है, Cash Discount भी होता है और CGST SGST भी होता है। और एक चीज और समझने वाली है यहाँ पे कि परचेज के साथ इनपुट वाले टैक्स लगते हैं, परचेज के साथ लगेगा इनपुट CGST और input SGST। So that is it for this lecture. Thank you.